Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र bcom फर्स्ट सेमेस्टर में है, मतलब कि फर्स्ट ईयर है जिनका, बिजनेस और Business Communication की बात करेंगे, जिसमें हम व्यावसायिक संप्रेषण के नाम से इस पेपर को देखेंगे। बेटा ये जो जो भी छात्र राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी से हैं, अवध यूनिवर्सिटी से हैं बेटा, ठीक है, उनके लिए हम मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं। एग्जाम 2000 देखो 2022 में आने वाले क्वेश्चन है बेटा। आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस लेके आएंगे। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा। जो जो क्वेश्चन बता रहा हूं उन क्वेश्चनों पर टिक लगा लो। इन क्वेश्चनों की संख्या 14 से लेकर 14 से 16 क्वेश्चन है टोटल। अब इन क्वेश्चनों को याद करके 85% लेके आएंगे। मैं आपसे वादा करता हूं कि एग्जाम से दो दिन पहले मैं आपको केवल 10 क्वेश्चन दूंगा जो आपके पेपर में आते होंगे। तो paper hacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो अभी, paper hacker यूट्यूब चैनल को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करो। जिन जिन यूनिवर्सिटी में एमसीक्यू क्वेश्चन बन रहे हैं मुझे एक बार कमेंट कर देना इस वीडियो के लिंक के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बेटा, ठीक है, कमेंट कर देना। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ PDF भी मैंने इंपोर्टेंट दे रखी है इन नोट्सों के बारे में, इन इनके नोट्स भी आप डाउनलोड कर पाएंगे इन क्वेश्चनों के सारे नोट्स को, ठीक है। नोट्स भी हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, आसानी से आप उन क्वेश्चनों को याद कर पाएंगे। देखो बेटा यहाँ क्या है, बात करेंगे हम लोग <clears throat> पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है संप्रेषण क्या होता है। अपने बुक नोट्स गेस पेपर पर टिक लगा सकते हैं और जिन जिन यूनिवर्सिटी में एमसीक्यू क्वेश्चन बन रहे हैं वो आप हमें बता दो, उनके लिए हम एमसीक्यू क्वेश्चन भी प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है, उनके सिलेबस को देखकर। ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है वीडियो को, और कोई भी दिक्कत आ रही है तो कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हो। तो यहां बात करने वाले हैं, पहला क्वेश्चन है संप्रेषण क्या है, उसकी प्रक्रिया और उसके अर्थ के बारे में याद कर लेना है बेटा। संप्रेषण, संप्रेषण को हम कम्युनिकेशन कहते हैं, और कम्युनिकेशन जो मॉडला है, मॉडला को हम क्या कहेंगे बेटा, उसे हम प्रतिमान भी कहेंगे। उसके बारे में और उनमें कौन कौन सी बाधाएं आती हैं वो हम देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछता है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे व्यावसायिक संप्रेषण मतलब कि Business Communication क्या होता है, उनके उद्देश्य के बारे में बताइए और उनके प्रकार को बताओ, मोस्ट इंपोर्टेंट है। साथ ही साथ यदि आप उसे बिजनेस संप्रेषण नहीं पूछेगा तो आपसे ये कथन दे देगा कि संप्रेषण एक सफल प्रबंधक की कुंजी है, स्पष्ट करो। ये आपसे पूछेगा कि आपसे इस प्रकार से पूरा क्वेश्चन होगा, लेकिन आंसर आपको यही देना है कि व्यावसायिक संप्रेषण के बारे में ही। तो संप्रेषण एक सफल प्रबंधक की कुंजी है, ये आपको हमें बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा लिखित व्यवसाय। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में टिक लगाएंगे, लिखित व्यवसाय संप्रेषण के गुण दोष और उनके महत्व को याद कर लेना, ये आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, मोस्ट इंपोर्टेंट। देखो लिखित व्यावसायिक संप्रेषण, और यहां बोला गया है देखो मौखिक संचार। अब देखो आपसे पूछेगा मौखिक संचार की परिभाषा, संकेतिक संचार की परिभाषा और भ्रमित संचार की परिभाषा। इनकी बाधाएं भी आती हैं, इनकी बाधाएं क्या हैं, इनकी सीमाएं क्या हैं, इनके गुण दोष के बारे में याद कर लेना है, ठीक है। इन सारे के ऊपर हम वीडियो प्रोवाइड करा देंगे, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। उसके बाद में क्या है, नेक्स्ट है प्रभावी संप्रेषण क्या होते हैं, प्रभावी संप्रेषण को याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, और उनके सिद्धांतों को याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछता है कि इसको देखिए, गैर शाब्दिक कैसे है, गैर शाब्दिक संप्रेषण किसे कहते हैं, इतना आपसे पूछेगा कि गैर शाब्दिक संप्रेषण की परिभाषा और उनके गुण दोष के बारे में याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा आपसे पूछ रहा है, देखो यह पूछेगा, ये इस क्वेश्चन को टिक लगा लेना, दैहिक या शारीरिक भाषा संप्रेषण क्या होता है, उसके महत्व के बारे में मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। श्रवणता क्या होती है, श्रवणता के प्रकार, उद्देश्य, उनकी बाधाओं को याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। टिक लगा लो अपने बुक नोट्स गेस पेपर में जिससे आप पढ़ाई कर रहे हैं। 2022 के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा, ठीक है। अवध यूनिवर्सिटी वाले क्षेत्र जितने भी हैं ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें। उसके बाद में देखो बोला गया है साक्षात्कार क्या है और उनके प्रकार, उनके उद्देश्य, सिद्धांतों को याद करो, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको याद करेंगे। लेखा देखो कह रहा है लेखा सहायक के पद हेतु एक प्रधान मतलब आवेदन पत्र आपसे पूछेगा, ये एक आवेदन पत्र आपसे पूछता है, बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है कि लेखा सहायक के पद हेतु आप एक आवेदन पत्र लिखो, तैयार कीजिए, उसके बारे में पूछेगा आपसे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। साथ ही साथ मौखिक प्रस्तुतिकरण का आशय क्या है, उनके सिद्ध, उनके सिद्धांत की प्रवृत्ति के बारे में याद करना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उनसे प्रभावित करने वाले तत्व कौन कौन से हैं वो आप याद करेंगे। लेखन कुशलता किसे कहते हैं, लेखन कुशलता के बारे में इनकी परिभाषा याद करेंगे, उससे क्या अभिप्राय है याद करेंगे। व्यावसायिक पत्र क्या होता है, उसकी विशेषताएं और आवश्यक तत्व कौन कौन से हैं वो आप याद करेंगे। सर आ, कह सकते हैं शिकायती पत्र, आप किसी को शिकायत करने वाले हैं तो उस पत्र में आप किस प्रकार से पत्र लिखेंगे, उस पत्र को एक बार देख लेना, आप वरना बना बना के करके आना है सभी को। उसके बाद में है आदेश पत्र क्या होता है, उनके प्रारूप के बारे में याद करेंगे, ठीक है। वसूली या फिर तगादा पत्र किसे कहते हैं, इसके बारे में याद करेंगे, उनके वर्णों के बारे में, ठीक है। और यहाँ बोला गया है गश्ती पत्र क्या होता है, उनके वर्णन के बारे में ये याद करेंगे। व्यावसायिक रिपोर्ट, ये ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर टिक लगाना। व्यावसायिक रिपोर्ट तैयार करने की चरण कौन कौन से होते हैं, कोई व्यावसायिक रिपोर्ट आप तैयार कर रहे हैं तो उनके गुण दोषों के बारे में भी याद कर लेना। टेक्स्ट मैसेज की परिभाषा, आप टेक्स्ट मैसेज किसी को करते हैं उसके बारे में कैसे लिखते हैं वो देखेंगे। साथ ही साथ ईमेल कैसे लिखते हैं, फैक्स प्रणाली कैसी है, फैक्स कैसे भेजते हैं, इसको छोड़ देना। और मौखिक संप्रेषण पर टिप्पणी लिख देना। ये है 2022 में आने वाले क्वेश्चन। आप इन क्वेश्चनों को याद कर 85% प्लस लेके आएंगे। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कर देना है। Thank you for watching this video. Bye bye.